Hi friends, welcome back to Shalini classes. First of all good evening to everyone. कैसे हैं आप सब? होपफुली आप अच्छे होंगे। अपनी पढ़ाई को अब डेली बेसिस पे धीरे से स्टार्ट कर दीजिए। आपको आठ पेपर देने हैं फर्स्ट सेमेस्टर में। हम यहाँ पर उसमें से संस्कृत का पेपर देखने चल रहे हैं। आपको संस्कृत में क्या पढ़ना है ध्यान से देखिएगा। काफ़ी अच्छा सब्जेक्ट है, काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है, नया भी होगा कुछ लोगों के लिए। तो इस बात को ध्यान, जो चीज़ें नई है उस पर थोड़ा सा अटेंशन दीजिए। कम समय के साथ कम चीज़ों को टाइम वेस्ट करते हुए अच्छे से पढ़ने का प्रयास करिए। मल्टीपल टाइम रिवाइज़ करिए, चीज़ें आपको आ जाएंगी, आपको दिक्कत नहीं होगी। आप सभी शालिनी क्लास साथ बने हुए हैं। मैंने एक साल का लगभग एक्सपीरियंस कर लिया है, उसी के हिसाब से आपको हर एक चीज़ बहुत ही बेटर तरीके से करवाऊंगी, हर एक बात को आपको बताऊंगी। आपको चैनल को सब्सक्राइब करना और डेली चार बजे क्लास लेने को आना है। और टेलीग्राम का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिलेगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर लेंगे तो आपको पीडीएफ और सारी चीज़ें वहाँ पे अपडेट आपको मिल जाएंगी। इसी के साथ ये बताना चाहती हूँ कि जो दोस्तों को, मित्रों को नोट्स चाहिए होगा वो आगे चलकर, अभी फ़िलहाल नोट्स बन रही है, समय लगेगा थोड़ा बनने में क्योंकि आपके पास बहुत वक्त है। पंद्रह सितंबर के बाद आपका सेशन स्टार्ट होगा तो नोट्स आपको मिल जाएगी। अगर आप इच्छुक हैं तो आप वहाँ से ले लीजिएगा टेलीग्राम से, मैं अपडेट दूंगी तो आपको पता चल जाएगा। फिलहाल अभी नहीं बनी है, आप अभी यहीं पर आकर पढ़ाई करिए अच्छे तरीके से, हर चीज़ को रिवाइज़ करिए, समझते हुए चलिए। जो लोग नोट्स बनाना चाहते हैं या बुक लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। हर एक सब्जेक्ट का वो बना हुआ प्लेलिस्ट, वहाँ पर जाके देखेंगे तो हर एक सब्जेक्ट आपको सीक्वेंस वाइज मिल जाएगा। तो आइए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं संस्कृत की क्लास। पच्चीस नंबर का पेपर होगा, ध्यान रखिएगा। बारह नंबर से कम आया तो बैक लग जाएगी। इस बात को ध्यान में हमेशा लेते हुए चलना है। आज का जो टॉपिक है वहाँ पर है क्या कि हमको यहाँ पर पक्षियों के नाम को संस्कृत में जानना है। जो पक्षी का नाम हम हिंदी में जानते हैं, बोलते हैं, पुकारते हैं, उड़ते हुए देखते हैं, उन्हीं के नाम के बारे में हमको यहाँ पर संस्कृत में जानना है। काफ़ी बढ़िया चैप्टर है ये, पहला चैप्टर ही अभी चल रहा है। इसी तरीके से आपको बहुत सारी चीज़ें संस्कृत में ध्यान देनी होगी। और संस्कृत आएगा कैसे, जैसे आज आप पढ़ रहे हैं तो एक दो बार रिवाइज़ करिए, लिखने का प्रयास करिए अपने आप से बिना देखे हुए, तो आपको ये चीज़ें याद हो जाएंगी। और वर्तनी संस्कृत में शुद्ध होनी चाहिए वरना नंबर कट जाएगा, ठीक है। आइए इसी के साथ पहला देखते हैं क्या दिया गया है। आप देख सकते हैं ये पहला यहाँ पर दिया है कबूतर। हिंदी में आप जानते हैं, आप कबूतर रियल लाइफ में भी देखे हैं, पिजन इंग्लिश में आप जानते हैं, और कपोता कहते हैं संस्कृत में। यही संस्कृत आपको ध्यान रखनी है। और मेरे पढ़ाने के बाद आपको दो बार तीन बार रिवाइज़ करना है और लिख लिख के याद करना है। कपोता, कबूतर की संस्कृत क्या होती है, तो आप कहेंगे कि मैम कपोता होती है। आइए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। दूसरा यहाँ पर है उल्लू। हम उल्लू को इंग्लिश में क्या कहते हैं, आउल। हिंदी में उल्लू, उल्लू हमने देखा है, ये रात में दे उड़ते हैं, रात के पक्षी हैं ये, इनको संस्कृत में उल्लूका कहते हैं। क्या कहते हैं, उल्लूका।
करेक्ट। आइए नेक्स्ट तीसरा देखिए, ये है क्रो, काला कौवा, कौवा मामा देख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है, ये क्रो इंग्लिश में, कौवा हिंदी में, काका संस्कृत में, काका संस्कृत में। आपको यही ध्यान रखना है। इसी के साथ नेक्स्ट फोर्थ है गौरैया। अब तो ये विलुप्त प्रजाति में हो गए हैं, अभी बहुत कम दिखते हैं, ठीक है। पहले घरों में अक्सर दिखा करते थे, फिलहाल मुझे अभी दिखते हैं मेरे यहाँ। ये स्पैरो है, इनका इंग्लिश में नाम, गौरैया हिंदी में, चटका इनको कहते हैं संस्कृत में, गौरैया को हम चटका कहते हैं संस्कृत में। चार नाम हमने यहाँ पर देख लिया। पांचवा है मयूरा, ये है मयूरा, ये हमारा राष्ट्रीय पक्षी है, ठीक है, जिसको हम मोर कहते हैं। ये पिकॉक है इंग्लिश में, ठीक है। ये मोर है, मोर को पंख होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो पांच पॉइंट मैंने यहाँ पर आपको बहुत ही क्लियर तरीके से अच्छे से बताया, पांच जानवरों पक्षियों के नाम। नेक्स्ट देखिए, छठा है यहाँ पर बैट, इंग्लिश में इसको बैट कहते हैं, ये भी रात के होते हैं, इनको हिंदी में चमगादड़ कहते हैं और संस्कृत में इनको हम जातुका कहते हैं। संस्कृत में हम इनका उच्चारण करते हैं जातुका। आगे चलते हैं नेक्स्ट, सातवां है जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं कुकू, कुकू बर्ड है, हिंदी में इसको कोयल कहते हैं और संस्कृत में इसको हम कोकिला कहते हैं। ये है कुकू बर्ड, आप देख सकते हैं, कहते हैं बहुत मीठा गाती है, फिलहाल मैंने नहीं सुना है। एट्थ है यहाँ पर गिद्ध, ये है गिद्ध, ये भी विलुप्त हो चुके हैं, अब नहीं दिखते हैं। ये इनको हम वल्चर कहते हैं। मुझे भी आठ साल हो चुका होगा, सात आठ साल इनको देखे हुए। हिंदी में इनको गिद्ध कहते हैं और गृधा इनको संस्कृत में कहते हैं। वर्तनी इनकी ध्यान रखिएगा, जो कि प्रश्न बनेगा, आप गलतियां ना करें, इसीलिए इसको आपको लिख कर प्रयास करना होगा। इसी के साथ आगे चलते हैं, नाइन्थ देखते हैं। ये है मुर्गा, ठीक है, इसको हम कॉक कहते हैं हिंदी में मुर्गा। सुबह बोलता है चार बजे ये उठकर, इसको हम कहते हैं कुकुटा, क्या कहते हैं, कुकुटा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। नौ नाम हमने देख लिया। दसवां यहाँ पर दिया गया है हेन, जिसको हम मुर्गी कहते हैं, हिंदी में इसको हम कुकुटी कहते हैं, संस्कृत में इसको सॉरी हम कुकुटी कहते हैं, जो अंडे देती है, जो लोग खाते भी हैं, बहुत अच्छा प्रोटीन कहते हैं इसमें होता है। ये है कुकुटी, ठीक है, संस्कृत में कुकुटी। आगे चलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट देखते हैं।
ये है सारस, आप देख सकते हैं, दिखते हैं ये, इनको स्ट्रोक्स कहते हैं, सारस कहते हैं, संस्कृत में वकाह कहते हैं, संस्कृत में इनको हम वकाह उच्चारित करते हैं। इसके साथ ट्वेल्थ यहाँ पे है सुका यानी कि तोता, ये संस्कृत में सुका कहते हैं, हिंदी में तोता, इंग्लिश में पैरट। आगे चलते हैं, तेरहवा है बतख, ये भी देखने को मिलते हैं, डक कहते हैं और इनको वर्तका कहते हैं, वर्तका, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, तेरह नाम हमने देख लिया है। फोर्टीन्थ है सारसा, ये है सारस, आपको ये क्रेन मिलेगा, ये दो वैरायटी के अलग अलग होते हैं, तो इनको यहाँ पर देखिए सारसा लिखते हैं। आगे चलते हैं, ये है सयेना बाज, ये भी कम दिखते हैं, फैल्कॉन, ये आप देख सकते हैं सयेना, सयेना, साएना भी पढ़ते हैं, जैसे आप उच्चारित करें, ठीक है। वर्तनी को ध्यान रखिएगा, वर्तनी गलत मत करिएगा, ठीक है। नेक्स्ट सिक्सटीन है सारिका, ये आप देख सकते हैं, ये भी देखने को मिलती है, इसकी आवाज़ बड़ी अजीब सी होती है। ये है मैना, आप यहाँ पे देख सकते हैं, इनको हम कहते हैं, उच्चारित करते हैं संस्कृत में सारिका।
ठीक है, आगे चलते हैं, सत्रहवां देखते हैं, हंस। ये है हंसा। हंस को हं, बहुत सारे ऐसे पक्षियों के नाम है जहाँ पे हमको सिर्फ बंदी लगाई रहती है, बाकी सेम रहता है। तो ये भी एक प्रश्न चिन्हित है, तो ध्यान रखिएगा कि दिक्कत होती है तो इस तरह की बहुत जगह आपको लिखने को मिल जाएगा, बहुत सारे पक्षियों का नाम। स्वान इनको इंग्लिश में कहते हैं, हंस इनको हिंदी में, हंसा इनको संस्कृत में। सत्रह नाम देख लिया हमने, आइए अठारहवां देखते हैं। ये है चील, जिसको हम काइट कहते हैं और संस्कृत में इसको आताई कहते हैं, आताई, आताई। ठीक है, आगे चलते हैं। फिर उन्नीस है यहाँ पर, ये भी देखने को मिलता है। ये किंगफिशर है, रामचिरैया, इसको मीरंगा कहते हैं या मीरा, यहाँ पे देख सकते हैं मीनर रंगा, ये ऐसे पढ़ने में आता है, उच्चारित होता है। ठीक है, इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, बीसवां देखते हैं, तो ये भी देखने को कभी-कभी मिलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये क्या है, ये टिटहरी है, जिनको हम संस्कृत में टिटर टिब्बी कहते हैं। ठीक है, टिटर टिब्बी लिखते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। बीस पक्षियों के नाम मैंने यहाँ पर बताए हैं, आपको कुछ पूछ लेगा या आप कह देगा कि तीन चार लिखिए, तो आप तीन चार स्वयं लिख देंगे। अगर नाम आ जाता है तो आपको नाम दे देगा तो खुद लिखना होगा। ठीक है, दोनों तरीके से प्रश्न आता है, हिंदी में दे देगा संस्कृत में लिखने को आएगा, संस्कृत में दे देगा हिंदी में लिखने को आएगा। आपको नाम दे देगा जानवर का संस्कृत में तो आपको खुद लिखना होगा, या तो कह देगा कि पांच जानवरों के नाम, पांच पक्षियों के नाम हिंदी में संस्कृत में लिखिए तो आपको लिखना होगा। ये है कठफोड़वा, वुड पेकर जिसको कहते हैं, इसको कहते हैं द्वारा घाटा। क्या कहते हैं? द्वारा घाटा। ठीक है, आगे चलते हैं, बाईसवां देखते हैं। ये है उष्ट्र पक्षी, शुतुरमुर्ग है जिसको ऑस्ट्रिच कहते हैं, उष्ट्र पक्षी। ठीक है, इनका अंडा सबसे बड़ा होता है, काफ़ी फेमस होते हैं ये। तेईसवां इसी के साथ है, यहाँ पे देख सकते हैं, ये है चातका, इसको कहते हैं चक्रवाका, चक्रवाका। ठीक है, नेक्स्ट चौबीसवां है वका, ये देखिए बगुला है, ये यहाँ पे बका, इसका ये बा का आहा दिख रहा है, देखिए ध्यान रखिएगा, वर्तनी गलत नहीं करिएगा, जो इम्पोर्टेंट है वो बता रही हूँ। ऐसे ही सिंपली तरीके से ये आपको उच्चारित करने से बार बार आप इसका उच्चारण करेंगे तब आएगा, और मेनी टाइम आप इसकी वर्तनी लिखेंगे तभी आप इसको शुद्ध तरीके से, सही तरीके से, अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। नेक्स्ट है पच्चीसवां, यहाँ पर आप देख सकते हैं भौरा, बम्बलबी, षटपद कहते हैं इसको, षटपदा कहते हैं इसको, संस्कृत में षटपदा उच्चारित करते हैं। ये है छब्बीसवां पॉइंट जिसको हम गरुड़ा कहते हैं, गरुड़ हिंदी में कहते हैं, गरुड़ा संस्कृत में उच्चारित करते हैं। सत्ताईसवां है नीलकंठ, ये देखने को मिलते हैं अभी भी गांव में एरिया में, नीलकंठा इनको कहते हैं, हिंदी में नीलकंठ। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर अट्ठाईसवां दिया है चातका, पिपीहा जिसको हम हिंदी में कहते हैं चातका, इनको हम संस्कृत में उच्चारित करते हैं। उच्चारण वर्तनी को ध्यान रखिएगा संस्कृत में, बाकी सब सही है और आप कर ले जाएंगे। उनतीसवां प्रश्न यहाँ पर दिया है चकोरा, इसको हम चकोरा संस्कृत में कहते हैं, चकोर जो है पक्षी का नाम है हिंदी में। नेक्स्ट है कपाली, ये है बुलबुल, आप देख सकते हैं ये अभी भी देखने को मिलते हैं, नाइटेंगल एक प्रकार के, इनको हम कहते हैं कलापी। ठीक है, क्या कहते हैं? कलापी। नेक्स्ट है यहाँ पर जल पक्षी है तो जल कुकुटा, जल कुकटी, कुकटा दोनों देखने को मिलता है आपको। बहुत सारे पक्षियों के नाम है जो आपको जैसे पर्यायवाची होती है, एक शब्द की ढेर सारे नाम होते हैं, पर्यायवाची यही तो होती है, जैसे आग का अग्नि, अनल, पावक। तो ऐसे बहुत सारे पक्षियों के नाम भी आपको उच्चारित देखने को मिलेंगे, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा कि मैंने कुछ बताया, बुक में कुछ दिया, आपने कहीं से और पढ़ा। तो ऐसे एक दो नाम है पक्षियों के जो आपको अलग अलग सुनने को मिल जाएंगे, ठीक है। ये बत्तीसवां यहाँ पर है मधुमक्खी, जिसको हम मधुपा लिखते हैं। क्या लिखते हैं? मधुपा लिखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट तैंतीसवां है खज्जन। खज्जन को यहाँ पे आप देख सकते हैं खज्जना लिखते हैं, उच्चारित करते हैं। ये आपको देखने को मिलती हैं मेरे एरिया में, तो ये ब्लू ब्लू कलर का इनका मुंह होता है। नेक्स्ट है भ्रमरा, आप देख सकते हैं काली मधुमक्खी, बड़ी वाली जो काट लेती है तो फूल जाता है। फिलहाल सभी काट लेती है तो फूल जाता है, लेकिन ये दिखती हैं, सब कहते हैं भौरा आया तो खुशियाँ लाया है, पता नहीं ऐसा तो कभी देखा नहीं मैंने। तो यहाँ पर क्या है, ये है भ्रमरा, इसको संस्कृत में उच्चारित करते हैं। वर्तनी ध्यान रखिएगा, बाकी आप कर ले जाएंगे। ये है तीतर, इसको संस्कृत में तीतरा कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? तितरा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट यहाँ पर छत्तीसवां है बटेर, क्वेल, ये वर्तका है, इसको कहते हैं वर्तका, संस्कृत में उच्चारित करते हैं वर्तका के नाम से। नेक्स्ट है यहाँ पर बर्ड, पक्षी, इसको हम संस्कृत में खगा कहते हैं, जो सारी बर्ड्स इनके अंतर्गत आ जाती हैं। पक्षियों को हम संस्कृत में खगा कहते हैं। अड़तीसवां है जिसको हम फाख्ता कहते हैं, ये भी देखने को मिलती है। इनको यहाँ पर मेरे एरिया में लगभग मैं मैं जानती हूँ तो मुझे पता है कि इनको किलाहटी कहते हैं, ठीक है। तो ये कपोता की कैटेगरी में आते हैं, ये कबूतर की एक प्रजाति के अंतर्गत आते हैं। ये भी देखने को मिलती थी पहले, अब तो बहुत कम दिखती हैं, गांव एरिया में ही दिखती हैं। हुदहुद चिड़िया, इसको पुत्र प्रिय कहते हैं। क्या कहते हैं? उच्चारित करते हैं पुत्र प्रिय, ठीक है, पुत्र प्रिय। नेक्स्ट है फाख्ता, कपोता है, ये शायद रिपीट हो गया है, ध्यान रखिएगा, ऐसे बहुत सारे आपको नाम देखने को मिल जाएंगे। फोर्टी वन है यहाँ पर हंसी, गूज, यहाँ पे इसको वर्टा कहते हैं, वर्टा। कभी कभी आपको यहाँ पे बूंदी लगी हुई दिखेगी, दोनों वो सही है, आप चाहे जो लिख सकते हैं। बयालीसवां प्रश्न है अबाबील, इसको कृष्ण चटका कहते हैं, कृष्ण चटका कहते हैं। अबाबील को कृष्ण चटका उच्चारित करते हैं संस्कृत में। फिर है हरियल, हरियल यहाँ पे एक पक्षी है, इसको कहते हैं हरा रीत। ये जहाँ पे अफीम की खेती होती है वहाँ ज़्यादा पाए जाते हैं, ठीक है। नशीले पदार्थ को खाने वाले ज़्यादा होते हैं, वो तोते भी नशीले होते हैं, ठीक है। जहाँ पे अफीम की खेती वहाँ पर देखिए नशीले तोते पाए जाते हैं, ठीक है। बहुत दिक्कत होती है जहाँ ये खेतियाँ होती हैं लगभग एरिया में। तो टोटल मैंने आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने आपको छोटी सी क्लास में तैंतालीस नाम लगभग आपको बताया, ठीक है। आपको मैंने यहाँ पे फोर्टी थ्री नेम पक्षियों के बताए, जो आपको संस्कृत में भी बताए, हिंदी में बताए और इंग्लिश में बताए। आपको इसी तरीके से प्रश्न आएंगे। मैं एक बार फिर फटाफट रिकॉल कर देती हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। एक बार मैं और उच्चारित कर देती हूँ, आपको भी इसी तरह उच्चारण करना है और बार बार वर्तनी के थ्रू लिखना है। पहला है कबूतर, संस्कृत में कपोता। दूसरा है उल्लू, उल्लू को हम संस्कृत में कहते हैं उलूका। फिर तीसरा है कौवा, कौवा को संस्कृत में कहते हैं, उच्चारण करते हैं काका। फिर है गौरैया, गौरैया को हम कहते हैं चटका। मोर, मोर का, मोर को संस्कृत में मयूरा। जाम जम वो
सॉरी चमगादड़ जातुका, कोयल कोकिला, गिद्ध को संस्कृत में गृद्धा, मुर्गा को कुरकुटा कुकुटा, ठीक है। नेक्स्ट है मुर्गी कुकुटी, मुर्गी कुकटी, सारस को संस्कृत में वका, तोता को संस्कृत में सुका, बतख को संस्कृत में वर्तका, ठीक है। बहुत जो प्रॉबली आस्किंग आता है वो ये आता है, बारहवां और ये ग्यारहवां आता है, ठीक है। और ऊपर से बताती हूँ तो ये मुर्गा का, मुर्गी का ये भी देखने को मिलता है, गिद्ध का मिलता है, ठीक है। ये चमगादड़ भी मिलता है देखने को। इसी के साथ यहाँ पर है नेक्स्ट सारसा को सारसा लिखते हैं, सारस को सारसा, ध्यान रखिए ये भी पूछा जाता है, चौदहवां भी काफ़ी आता है। साइना बाजा ये भी आता है, बाज को साइना कहते हैं संस्कृत में, आता है प्रश्न। मैना को सारिका उच्चारित करते हैं संस्कृत में, हंस को हंसा आता है संस्कृत में हंसा, चील को अताई कहते हैं, अताई, ठीक है। या रामचरिया को मीनर रंग कहते हैं, मीनर रंगा पढ़ा जाता है इनको, मीनर रंगा। नेक्स्ट है टिटहरी को टिटभिट्टी, टिट टिटभिट्टी, अलग अलग पढ़ते हैं, थोड़ा उच्चारण होता है क्योंकि आदत नहीं होती तो चीज़ें छूट जाती हैं, ठीक है। हाँ आगे चलते हैं, कटफुड़वा है तो द्वारघाटा, द्वारघाटा। नेक्स्ट है शुतुरमुर्ग उष्ट्र पक्षी, ये शुतुरमुर्ग पूछा जाता है, पुराने पेपर में पूछा गया है। चातका चक्रवाका ये भी पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। बगुला को बका कहते हैं संस्कृत में, ध्यान रखिएगा, आता है। उसके बाद है भौरा को षष्ठ पदा कहते हैं, ये भी लिखने को आता है, बहुत सुंदर चित्र है वैसे भौरे का। फिर गरुड़ा को गरुड़ कहते, गरुणा को गरुड़ को गरुणा, नीलकंठ को नीलकंठा, पपिया को चातका, ये आता है प्रश्न। चकोरा को चकोर को चकोरा, बुलबुल को कलापी, जलपक्षी को जलकुकटी, मधुमक्खी को मधुपा आता है प्रश्न मधु का। खंजन को खंजना, काली मधुमक्खी को भ्रमरा, तीतर को तीतरा, बटेर को वर्तका, पक्षी को खगा, फाख्ता को कपोता, हुदहुद को पुत्रप्रिय, फाख्ता को कपोता। फिर उसके बाद हंस को वर्टा वर्टा, अबाबील को कृष्ण चटका, हरियल को जो है हरा आ, हारीता। फिर है यहाँ पर बस इतना ही। तो तिरालीस नाम हो गए ना, दो बार रिवाइज करके बता दिया, मतलब एक बार पढ़ाया फिर रिवाइज कर दिया। तो आज की ये क्लास यहीं तक। संस्कृत में जहाँ पे हमने पक्षियों के नाम को संस्कृत में देखा, प्रश्न आएगा तीन चार पक्षियों का नाम लिखिए, या आपको जो है नाम दे देगा, सुका को सुका, सुका को हिंदी में क्या कहते हैं, या तोता को क्या कहते हैं, और बहुत सारे जितने पक्षियों के नाम बताएं हिंदी में दे देगा और बोलेगा कि आप इनको संस्कृत में मतलब परिवर्तित करके लिखिए। तो ये रही आज की क्लास, होपफुली समझ में आई होगी, अच्छी लगी होगी। अगर समझ में आया, अच्छा लगा है, कुछ जानने को नया मिला है, सिंपल तरीके से आप समझ पाए हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए। डेली चार बजे क्लास को आइए और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए take care and always keep smiling to everyone.